नमस्कार, Bihari Yodha पे आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग कवर कर रहे हैं झारखंड जीके के महत्वपूर्ण सवाल और ये सेट नंबर 47 है। इससे पहले हम लोग बहुत सारे सेटों का डिस्कशन किए हैं और आपको बता दूं कि झारखंड जीके के आप लोग को 75% सिलेबस जो है कवर कर चुके हैं और अभी 25% सिलेबस जो कि बचा हुआ है और 15 अगस्त के पहले सभी सिलेबस जो है पूरा कर दिया जाएगा। और आप लोगों के लिए एक बताए थे कि एक सुनहरा मौका है एक अगस्त। एक अगस्त को क्या करना है कि एक अगस्त को टेस्ट होने वाला है, जिसमें एक से लेकर एक सेट जो शुरुआत हम लोग सेट देखे थे उससे लेकर 50 सेट तक के जो भी सेट कराए जा चुके हैं उसी से सवाल रहेगा और इसमें 50 सवाल रहेंगे। इसमें जो टॉप थ्री रहेंगे उनको पुरस्कार भी वितरण किया जाएगा और इसमें ज़्यादा से ज़्यादा लोग पार्टिसिपेट करिए। ये डेली सेशन पहले रात को आठ बजे लाया जाता था, कुछ कारण वजह से अब यह सेशन को छः बजे कर दिया गया है। ये सेशन अब छः बजे से चलेगा शाम को और ये झारखंड के सभी एग्जामों के लिए कारगर साबित होगा। चलिए देखते हैं आज का पहला सवाल। उससे पहले आप लोगों को बता दूं कि अभी तक अगर आप लोग प्रांशी आईएएस एकेडमी से नहीं जुड़े हैं तो जरूर जुड़े। वहां पे एकदम पीटी से लेकर मेंस तक की तैयारी कराया जा रहा है, जो कि सुधीर सर के मार्गदर्शन में कराया जा रहा है, तो जरूर ज्वाइन करना है प्रांशी आईएएस एकेडमी। देखते हैं आज का पहला सवाल। बोला झारखंड में जनजातीय समूह की खेती को किस नाम से जाना जाता है? झारखंड में जनजातीय समूह के जो खेती है उसका नाम क्या है? कोरबा है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट हो जाएगा। अगला सवाल बोल रहा है निम्न में से किस जनजाति को शिल्प में महारत हासिल है? ये सवाल पहले भी करा चुके हैं, तो इसका आंसर महली हो जाएगा। अगला सवाल बोल रहा है कि मुंडा समाज पहाड़ देवता को किस रूप में पूजते हैं? मुंडा समाज पहाड़ देवता को किस रूप में पूजते हैं? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, बुरु बोंगा। झारखंड के किस जनजाति द्वारा लूट लाओ और कूट खाओ वाली जिंदगी बसर की जाती है? झारखंड के किस जनजाति द्वारा लूट लाओ और कूट खाओ वाली जिंदगी बसर की जाती है? इसका सही आंसर खड़िया हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट हो जाएगा। अगला सवाल बोल रहा है ओलो लदाए खड़िया समाज में प्रचलित क्या है? ओलो लदाए खड़िया समाज में प्रचलित क्या है? ये विवाह को बोला जाता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट हो जाएगा, खड़िया समाज में विवाह को बोला जाता है। बिंझिया जनजाति के वधु मूल्य का नाम क्या है? बिंधिया, बिंझिया जो बोला जाता है ना, बिंझिया जनजाति के वधु मूल्य का नाम क्या है?
डाली कटाही, यानी ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट हो जाएगा। अगला सवाल बोल रहा है चरेता, बेरी एवं हरेली बेगा जनजाति में प्रचलित क्या है? बोल रहा है चरेता, बेरी, हरेली बेगा जनजाति में प्रचलित क्या है? सात नंबर सवाल है। सात का सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, पर्व हो जाएगा। अगला सवाल बोल रहा है खरवार जनजाति का परंपरागत पेशा रहा है। खरवार जनजाति का परंपरागत पेशा क्या रहा है? कत्था बनाना, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट हो जाएगा। अगला सवाल बोला कोल जनजाति में वधु मूल्य का नाम क्या है? कोल जनजाति में वधु मूल्य का नाम क्या है? नौ का सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, पोटे। अगला सवाल बोल रहा है कोरा जनजाति का परंपरागत पेशा रहा है, क्या करना है? कोरा जनजाति का अगर बात किया जाए परंपरागत पेशा रहा है, दस नंबर सवाल है। दस का सही आंसर मिट्टी काटना हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट हो जाएगा। अगला सवाल बोल रहा है ग्यारह नंबर, सोरिया पहाड़िया जनजाति में किसके द्वारा विवाह संपन्न कराया जाता है? सोरिया पहाड़िया जनजाति में किसके द्वारा विवाह संपन्न कराया जाता है? ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट हो जाएगा, वेद सीढ़ू के द्वारा। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट हो जाएगा। अगला सवाल बोला परहिया जनजाति के लोग अपने झोपड़ी नुमा घर को क्या कहते हैं? परहिया जनजाति के लोग अपने झोपड़ी नुमा घर को क्या कहते हैं? बारह नंबर सवाल है। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, झाला कहा जाता है। अगला सवाल है झरा, बासु एवं जंटा पाते सबर जनजाति की क्या है? झरा, बासु एवं जंटा पाते सबर जनजाति की क्या है? ये उपजाति है, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट हो जाएगा। धरती जावाय जनजातीय समाज का प्रचलित क्या है? चलिए बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। धरती जवाय जनजातीय समाज की प्रचलित क्या है? फोर्टीन का सही आंसर विवाह का एक प्रकार है। संथाल जनजाति किसे विश्वविधाता मानती है? संथाल जनजाति किसे विश्वविधाता मानती है? पंद्रह नंबर सवाल है। ठाकुर जी को, ठाकुर जी को विश्वविधाता मानती है संथाल जनजाति। उरांव जनजाति को स्थानीय भाषा में क्या कहते हैं? उरांव जनजाति को स्थानीय भाषा में क्या कहा जाता है? कोरक कहा जाता है, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट हो जाएगा। अगला सवाल है सत्रह नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है, यानी कौन सा कथन है जो कि गलत है?
उरांव जनजाति के गांवों के प्रधान को पाहन या महतो कहा जाता है, ये तो सत्य है। उरांव जनजाति के पंचायत पंचोरा कहलाते हैं, यह भी सही है। उरांव जनजाति के युवा गृहों के धूमकड़िया कहते हैं, यह भी सत्य है। उरांव जनजाति की भाषा को उर्वी कहते हैं, ये तो गलत हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट हो जाएगा। बोल रहा था कौन सा गलत है। जनजातीय समाज में जब तक बा पर्व नहीं मनाया जाता तब तक कौन से फूल को घर में लाना वर्जित होता है, यानी कि मना होता है। साल साल का फूल को लाना मना है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट हो जाएगा। अगला सवाल बोल रहा है हतिया पत्थर मेले का आयोजन किस नदी तट पर होता है? हतिया पत्थर मेले का आयोजन किस नदी तट पर होता है? यह है उन्नीस नंबर सवाल। उन्नीस का सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा दामोदर। अगला सवाल है बीस नंबर, निम्न में से किस मेले की शुरुआत नागवंशी शासनकाल के समय हुई थी? कौन सा मेला का शुरुआत नागवंशी शासनकाल के समय हुई थी? इंद्र जत्रा, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट हो जाएगा। अगला सवाल है इक्कीस नंबर, निम्न में से कौन सा मेला प्रतिवर्ष चौदह अप्रैल को गोड्डा जिले में लगता है? गोड्डा जिला में लगता है कौन सा मेला? बिस्वा मेला, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट हो जाएगा। अगला सवाल है बाईस नंबर, बोल रहा है कि झारखंड के प्रथम राज्यपाल थे। देखिए ये सवाल बहुत ही इजी है, क्योंकि ये सवाल देखने में तो लगता है इजी, मगर यहाँ ऑप्शन देखिए कैसे दिया हुआ है। प्रभात दुबे दिया हुआ है, प्रभात श्रीवास्तव, प्रताप कुमार या प्रभात कुमार। तो देखिए ऐसा नहीं है कि ये सवाल इजी, हम लोग क्या कहते हैं कि यहाँ वन लाइनर में भी देखे थे, यहाँ ऑब्जेक्टिव में लाने का रीजन यही है कि आप लोग को कंफ्यूज नहीं करना। प्रभात कुमार हो जाएंगे, दुबे ना होंगे ना श्रीवास्तव, यहाँ पे प्रभात कुमार हो जाएंगे, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। द्रौपदी मुर्मू मूल रूप से किस राज्य की हैं? द्रौपदी मुर्मू जो कि पूर्व में झारखंड की गवर्नर थी ना, तो बताना है ये कौन से राज्य से बिलोंग करती हैं। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा ओडिशा। अगला सवाल है चौबीस नंबर, शिबू सोरेन अब तक कितनी बार झारखंड के मुख्यमंत्री बने हैं? शिबू सोरेन अब तक कितनी बार झारखंड के मुख्यमंत्री बने हैं? तो ये तीन बार बने हैं, तो ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। उच्च न्यायालय के अधीन अनुच्छेद 226 के तहत मामले आते हैं। उच्च न्यायालय के अधीन अनुच्छेद 226 के तहत मामले आते हैं। मूल अधिकार, मूल अधिकार यहाँ पे राइट हो जाएगा। झारखंड के प्रथम लोकायुक्त कौन थे? ये भी सवाल आप लोगों को करा दिए थे वन लाइनर में, मगर देखिए लक्ष्मण, लक्ष्मण के गो दो गो लक्ष्मण है, मगर जस्टिस लक्ष्मण उरांव है कि मुर्मू है? चलिए बताइए, उरांव है या मुर्मू? यहाँ पे सही आंसर उरांव हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट हो जाएगा। तो दोनों इसी कारण ये सवाल आते हैं कि कंफ्यूज नहीं करना है वहां पे एग्जाम में। झारखंड के पहले विधानसभा अध्यक्ष कौन थे?
विधानसभा अध्यक्ष कौन थे झारखंड के पहला? ये बहुत इजी सवाल है, इंदर सिंह नामधारी। बहुत बार ये सवाल भी करा चुके हैं हम। अगला सवाल है, अप्रैल 2020 तक झारखंड में कितनी बार राष्ट्रपति शासन लग चुका है? ये 2020 तक के बता रहा है, पूछ रहा है। 28 का सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। तीन बार यहाँ पे राष्ट्रपति शासन लग चुका है अप्रैल 2020 की बात करें जाए तो यहाँ तक में। रांची से अलग कर खूंटी को नया जिला कब बनाया गया था? खूंटी एक नया जिला के रूप में बना था रांची से अलग होकर कब? 2007 ईस्वी में। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट हो जाएगा। कोल्हान प्रमंडल का मुख्यालय कहाँ है? कोल्हान प्रमंडल का मुख्यालय की बात किया जाए तो इसका मुख्यालय कहाँ देखने को मिलेगा? चाईबासा में। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट हो जाएगा। अगला सवाल बोल रहा है, सिंहभूम जिले को दो जिलों में कब विभाजित किया गया था? सिंहभूम जिला था उसको दो जिला में विभाजित किया गया था, पश्चिमी सिंहभूम और पूर्वी सिंहभूम के रूप में। तो आपको बताना है कि कब विभाजित किया गया था। इकतीस नंबर सवाल है, उन्नीस सौ नब्बे ईस्वी में। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट हो जाएगा। अगला सवाल है बत्तीस, पलामू जिले का मुख्यालय कहाँ है? देखिए ये भी सवाल बहुत इजी है, मगर यहाँ पे देखिए मेदिनीपुर दिया हुआ है, मेदिनी नगर दिया हुआ है, मोदी नगर दिया हुआ है, तो कंफ्यूज करने वाला सवाल यहीं से बनता है। तो मेदिनी नगर हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट हो जाएगा। मेदिनीपुर नहीं, मेदिनी नगर हो जाएगा। झारखंड में ग्राम कचहरी किसके अधीन होती है? झारखंड में अगर बात किया जाए जो ग्राम कचहरी होते हैं वो किसके अधीन कार्य करते हैं? ग्राम पंचायत के अधीन। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट हो जाएगा। निम्न में से कौन सा जिला संथाल परगना प्रमंडल का अंग नहीं है? देखिए बहुत अच्छा सवाल है। अगर देखिए इसको समझना है, एक बार में आपको बहुत तरह से सवाल आएगा, जैसे तरह घुमा के दे आप लोग को मार्क कर जाना है। बोला संथाल परगना प्रमंडल का अंग नहीं है, तो पहला बात याद रखिए कि संथाल परगना प्रमंडल में अंग आखिर है कौन कौन? तो देखिए जामताड़ा भी है इसका अंग, पाकुड़ भी है, गोड्डा भी है, तो चतरा यहाँ पे अंग नहीं है। इसके अलावा अगर बात किया जाए तो छह गो होता है, तो एक तो यहाँ जामताड़ा हो गया, पाकुड़ हो गया, गोड्डा हो गया, दुमका आता है भी, दुमका आता है, देवघर आता है, दुमका देवघर हो जाएगा और साहिबगंज हो जाएगा। तो कितना हो गया टोटल छः हो गया ना। संथाल परगना प्रमंडल के तहत आता है ये सब। कौन कौन? जामताड़ा, पाकुड़, गोड्डा, दुमका, देवघर, साहिबगंज। तो ये सब आप लोग याद रख सकते हैं। झारखंड लोक सेवा आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? बहुत अच्छा सवाल है। अभी जिस बोला जाए ना, जिस चीज का आप लोग तैयारी कर रहे हैं झारखंड लोक सेवा आयोग का, तो पूछ रहा है कि प्रथम अध्यक्ष कौन थे? फटिक चंद्र थे, Phatik Chandra Hembram, option number B इसका राइट हो जाएगा। अभी देखिए कुछ दिनों के कारण कुछ दिनों से मेरा आवाज़ जो है ना, आवाज़ में थोड़ा सा दिक्कत है, आज ही डॉक्टर से दिखा के आए हैं, तो इसी कारण थोड़ा सा <laughs> बोलने में दिक्कत हो रहा है, तो आप लोगों को मैनेज करके रहना है। कल का वीडियो देखिए, कल का वीडियो के लिए हम बहुत निराशा हाथ लगाए, आप लोगों से एकदम बोला जाता है ना, एकदम निरुष्ट हो गए हैं कि 400, बताइए 400 सवाल कराते हैं और आप लोगों को लाइव जुड़ने में भी आप लोगों को तकलीफ होता है। बताइए, जो टीचर इतना मेहनत करके 400 सवाल आप लोगों के लिए लाया है और आप लोग वो वीडियो भी नहीं जाकर देखते हैं, तो आप लोगों से नम्र निवेदन है कि अगर ये सेशन को बंद ही कराना है तो आप लोग वहाँ पे कमेंट में जाइए, बोल दीजिए कि वो सेशन को बंद कर दीजिए। काहे के लिए इतना एनर्जी लगाएगा, उससे अच्छा रहेगा कि दूसरा चीज़ में आदमी जो है काम करता है। इस पर बहुत सारे लोग हैं जो कि मेहनत करते हैं, तो लोगों का मेहनत पे आप, आप ही लोग के कारण मेहनत हो रहा है कि आप लोग आखिर एग्जाम के लिए आप लोग कैसे रिविजन कराया जाए। अगर रिविजन का आवश्यकता ही नहीं है तो बोल दिया जाए, हम लोग काहे के लिए इतना परेशान होंगे आप लोग के लिए। तो आप लोग को क्या करते हैं कि वीडियो ही नहीं देखते हैं, न तो जाके कमेंट करते हैं। तो वीडियो पसंद आता है तो जाइए कमेंट करना तो जो बोला जाता है वहाँ पे ज़रूरी है, एक अटेंडेंस होता है, उपस्थिति दर्ज होता है, ताकि हमें पता चलता है कि कौन कौन लोग हैं जो वीडियो देख रहे हैं, या क्या कोई वैसे लोग भी हैं जिनको कोई प्रॉब्लम है, कोई का तबीयत ख़राब है, तो वहाँ पर पता चलता है कि आखिर बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो हमसे बात भी करते रहते हैं कि नहीं सर बहुत अच्छा लगता है सेशन, और कहाँ पर सुधार की गुंजाइश है वो सब भी बताते रहते हैं। तो आप लोग से भी निवेदन है कि आप लोग भी फ़ोन के माध्यम से बताते रहिए कि नहीं कौन सा सेशन समझ में नहीं आता है, कहाँ पर सुधार करने की ज़रूरत है। तो ऐसा नहीं कि आप लोग के लिए ही सेशन लाया जा रहा है, आप लोग ही जो अनुपस्थिति हो जाए, जब एग्जाम होगा तो आप लोग कहेंगे फ़ोन कर करके बोलते हैं कि सर मेरा एग्जाम होने वाला है, आप कैसे करें। तो ऐसा नहीं है कि कोई आपको जन्म गुट्टी जो बोला जाता है ना कि आपको पिला दिया जाएगा और आप लोग का एग्जाम निकल जाएगा। मेहनत करना होगा खुद से, कोई किसी को मेहनत बिना मेहनत किए हुए कुछ नहीं होने वाला है, तो आप लोग मेहनत करते रहिए। अगला सवाल है, झारखंड में अनुमंडल पदाधिकारी को निम्नलिखित में से कौन सी शक्ति प्राप्त है? बताइए, आप लोग के लिए उतना मेहनत करके लाने के बाद मेरा गला बैठ गया, उसके कारण जाके दवा लेना पड़ रहा है और आप ही लोग हैं कि अनुपस्थित हो जाते हैं। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अनुमंडल पदाधिकारी को इनमें से शक्ति विधि प्रशासन की भी है, राजस्व प्रशासन का भी है और विकास जो प्रशासन बोला जाता है उसका भी है। अगला सवाल है 37 नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? चलिए 36 नंबर का सही आंसर देखिए, इसमें जो है समस्त पंचायती संस्थाओं का कार्यकाल छः वर्षों का होता है, ये कथन जो है सरासर गलत है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट हो जाएगा। अगला सवाल है अड़तीस नंबर, झारखंड में मक्के का सर्वाधिक उत्पादक जिला कौन सा है? मक्का अगर बोल दें कि कहाँ पे सबसे ज़्यादा होता है तो पलामू हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट हो जाएगा। राज्य में सतही जल का उपलब्धता कितनी है? सतही जल का उपलब्धता कितनी है?
दो लाख छप्पन हजार पाँच सौ सत्तर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट हो जाएगा। ये लाख क्यूसिक घन मीटर में होगा, दो लाख छप्पन हजार पाँच सौ सत्तर। राज्य में उपलब्ध सतह जल का कितना प्रतिशत उपयोग होता है? जो राज्य में, ये झारखंड राज्य के बारे में बात हो रहा है, तेईस परसेंट जी ही इसका यूज किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट हो जाएगा। प्रधानमंत्री सिंचाई योजना कब शुरू की गई थी? प्रधानमंत्री सिंचाई योजना कब शुरू की गई थी? 2014 ईस्वी में। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट हो जाएगा। अगला सवाल बोल रहा है 2011 के जनगणना के आधार झारखंड की जनसंख्या का भारत में कौन सा स्थान है? 2011 के जनगणना के आधार झारखंड की जनसंख्या में का भारत में स्थान कौन सा है? तो यहाँ पे 14 कर लीजिएगा। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट हो जाएगा। अगर बात किया जाए 2011 के जनगणना के आधार पर झारखंड की जनसंख्या का भारत में स्थान 14 स्थान पे है। राज्य का सर्वाधिक घन जन घनत्व वाला जिला कौन सा है? राज्य का सर्वाधिक जन घनत्व वाला जिला की अगर बात किया जाए तो कौन सा हो जाएगा? <coughs> सॉरी, चलिए बताइए। 43 नंबर का सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, धनबाद। निम्न में से सर्वाधिक आबादी वाला जिला कौन सा है? सर्वाधिक आबादी वाला जिला की बात किया जाए तो कौन सा हो जाएगा? रांची हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट हो जाएगा। अगला सवाल है, निम्न में से किसने संथाली लोक कथाओं का संग्रहण किया है? संथाली लोक कथाओं का संग्रहण किसके द्वारा किया गया है? P O Bording. Option number B यहाँ पे राइट हो जाएगा, पीओ बोर्डिंग। मरांगबुरु की कल्पना किसमें की गई है? इसका सही आंसर पहाड़ में हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट हो जाएगा। रांची के गिरजाघर किस शैली में निर्मित है? रांची के जो गिरजाघर है वो कौन सा शैली में निर्मित है? ये है 47 नंबर सवाल। गैथिक शैली, गोथिक शैली इसको बोलते हैं, गोथिक शैली। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट हो जाएगा। निम्न में से कौन कोहबर चित्रकला शैली का विषय वस्तु नहीं है? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, रामकथा। जादव पट्टिया चित्रकला शैली किस जनजातीय समूह से संबंधित है? जादव पाटिया चित्रकला शैली की अगर बात किया जाए तो ये कौन सा जनजाति हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, संथाल जनजाति। मुरली, बनम, तुरही, टुइला और भेयर उदाहरण है, क्या का उदाहरण है? चलिए बताइए। पचास का सही आंसर क्या हो जाएगा? वाद्य यंत्र हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट हो जाएगा। सोहराय गीत किस माह में गाया जाता है? सोहराय गीत की अगर बात किया जाए तो यह कौन सा माह में गाया जाता है? तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, कार्तिक माह में।
निम्न में से किसके द्वारा मुंडा गीतों को मुंडा दुरंग में संग्रहित किया गया है? निम्न में से किसके द्वारा मुंडा गीतों को मुंडा दुरंग में संग्रहित किया गया है? बावन नंबर सवाल है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा W G Archer, W G Archer हो जाएगा। भजतिया माठा ओमिट कोटन एवं पइन काटन उदाहरण है। देखिए ये सब टेढ़ा भले लग रहा है, इसी कारण बोलते हैं कि रिवीजन करने की आप लोगों को आवश्यकता है। भजतिया माठा उमैट कोटन एवं पइन काटन उदाहरण है, क्या का एक उदाहरण है? चलिए बताइए, तिरपन नंबर सवाल है। ये सदानी लोक नृत्य है, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट हो जाएगा। अगला सवाल बोल रहा है कि निम्न में से किस नृत्य में श्रृंगार एवं भक्ति परक गीतों में राधा कृष्ण प्रसंग की प्रस्तुति प्रमुखता से होती है? चलिए बताइए, 54 नंबर सवाल है। चलिए बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? 54 का अगर बात किया जाए, 54 का सही आंसर क्या हो जाएगा? 54 का सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, कली हो जाएगा। अगला सवाल है 55, निम्न में से कौन सा एक पुरुष प्रधान नृत्य है? पुरुष प्रधान नृत्य कौन सा है? चलिए बताइए, 55 का अगर सही आंसर किया जाए तो इसका सही आंसर दोंगड़े हो जाएगा, दोंगेड़, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला सवाल है, जामतड़ा पर्व के अवसर पर कौन सा नृत्य किया जाता है? यह है छप्पन नंबर सवाल। चलिए बताइए, छप्पन का सही आंसर हो जाएगा शिकारी, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। किस नृत्य के अवसर पर महिलाओं द्वारा चुमावड़ी गीत गाया जाता है? संतावन का सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, सोहराई। किस नृत्य के अवसर पे पाड़ू गीत गाया जाता है? पाड़ू गीत गाया जाता है किस नृत्य के अवसर पे? 58 का सही आंसर क्या हो जाएगा? हल्का हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। यूनेस्को द्वारा छऊ नृत्य को कब विश्व विरासत की सूची में शामिल किया गया? विश्व विरासत की सूची में शामिल किया गया। इसका सही आंसर हो जाएगा 2010 ईस्वी, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। निम्न में से किस नृत्य में मुखौटों का प्रयोग होता है? मुखौटा पहना जाता है। चलिए बताइए कौन सा हो जाएगा? चलिए उनसठ तो हो गया ना 2010। तो देखिए मुखौटा पहना जाता है छऊ नृत्य में, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। निम्न में से किस वाद्य यंत्र का निर्माण नारियल के खोल को आधा काटकर उसके ऊपर गोह का चमड़ा मढ़कर किया जाता है?
इकसठ का सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, बनम। बनम वाद्य यंत्र जो बनता है उसका निर्माण इस विधि से होता है। छऊ नृत्य में किस वाद्य यंत्र की आवाज से युद्ध और सैनिक प्रयाण जैसे दृश्यों को साकार किया जाता है? धमस हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट हो जाएगा। राजा मान सिंह द्वारा किस किले का निर्माण कराया गया था? राजा मान सिंह के द्वारा अगर बात किया जाए तो राजमहल किले का निर्माण कराया गया था, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अलीनगर का किला किस रोहिल्ला सरदार द्वारा निर्मित करवाया गया था? अलीनगर का किला किस रोहिल्ला सरदार द्वारा निर्मित कराया गया था? मुजफ्फर खान हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट हो जाएगा। निम्न में से कौन सा गिरिडीह जिले में स्थित है? गिरिडीह जिले में आप लोगों को झारखंडी धाम देखने को मिलेगा, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट हो जाएगा। सारंडा जंगल किस जिले में है? सारंडा जो जंगल है वो कौन सा जिला में है? पश्चिमी सिंहभूम में है। तेलकुप्पी मंदिर किस नदी के तट पर स्थित है? तेलकुप्पी मंदिर दामोदर इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। पालकोट राजमहल किस राजवंश से संबंधित है? पालकोट राजमहल किस राजवंश से संबंधित है? तो नागवंशी, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट हो जाएगा। अगला सवाल है, संत पॉल गिरजाघर अवस्थित है। संत पॉल गिरजाघर कहाँ पे अवस्थित है? रांची में देखने को मिलेगा, ये रांची में देखने को मिलेगा, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट हो जाएगा। संत पॉल गिरजाघर की बोलेगा तो आपका रांची चला जाएगा। अगला सवाल है सत्तर नंबर, पिठोरिया का ईदगाह किसके द्वारा निर्मित कराया गया था? पिठोरिया का ईदगाह की अगर बात किया जाए तो इसका जो निर्माण कराया गया था वो किसके द्वारा कराया गया था? शेर शाह के द्वारा कराया गया था, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। निम्न में से किसके द्वारा नेतरहाट को पर्वतीय स्टेशन के रूप में विकसित किया गया? एडवर्ड गेट के द्वारा। एडवर्ड गेट हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर बी हो जाएंगे। कैथा शिव मंदिर स्थित है। कैथा शिव मंदिर के बारे में हम पूरा डीप से वीडियो बनाए हैं, उसको भी जाकर आप लोग पे जो बोला जाता है ना कि एकदम बेसिक से लेकर हाई लेवल तक के यहाँ पे बताया गया है कैथा शिव मंदिर के बारे में, जो कि प्लेलिस्ट में आप लोगों को मिल जाएगा वहाँ पे वीडियो। इसका सही आंसर रामगढ़ हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला सवाल है तिहत्तर नंबर, निम्न में से किसे भारत सरकार द्वारा राष्ट्रीय धरोहर घोषित किया गया है? राष्ट्रीय धरोहर किसे घोषित किया गया है? कैथा को, कैथा शिव मंदिर को, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। रिखिया आश्रम किस जिले में अवस्थित है? रिखिया आश्रम की बात कर रहा है, कौन सा जिला में देखने को मिलेगा? देवघर में स्थित है, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। निम्न में से देवघर जिले में अवस्थित है, कौन सा है जो कि देवघर में देखने को मिलेगा? त्रिकूट पर्वत जो कि देवघर में देखने को मिलेगा।
प्रसिद्ध वंशीधर मंदिर स्थित है। वंशीधर मंदिर की अगर बात की जाए कहाँ पे देखने को मिलेगा? ये गढ़वा में है, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट हो जाएगा। अगला सवाल बोल रहा है मंदिरों का गांव मलूटी किस जिले में स्थित है? मलूटी को बोला जाता है मंदिरों का गांव, तो ये कौन सा जिला में है? इसका सही आंसर दुमका हो जाएगा। और आज का अंतिम सवाल है, बोल रहा है निम्नलिखित में से कौन सा झारखंड में गाया जाने वाला ऋतु गीत नहीं है? कौन है जो कि ऋतु गीत नहीं है? देखिए चतुर्मासा है जो कि ऋतु गीत है, बारहमासा है ऋतु गीत है, चैता भी ऋतु गीत है, तो कार्तिक मासा जो है जो कि ऋतु गीत नहीं है, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट हो जाएगा। अगर आप लोग को कहीं पे अगर डाउट रहता है, किसी भी सवाल में समझ में नहीं आता है, तो आप लोग जाइए कमेंट बॉक्स में, वहाँ पे जाकर अपने मैसेज लिख सकते हैं। जो भी हम देखिए ऐसा नहीं है कि कमेंट को हम पढ़ते नहीं, हम बाद में जो भी कमेंट रहता है ज़रूर पढ़ते हैं। और अगर मान ली कि ऑफिशियल नंबर पे अगर आप लोगों को फ़ोन नहीं उठ पाता है तो वो नंबर पे हम बाद में भी फ़ोन के माध्यम से बात कर लेते हैं। तो आप लोग ज़रूर ज्वाइन करना है Bihari Yodha को, और जितना से ज़्यादा हो सके आप लोग वीडियो को शेयर करिए। वीडियो पसंद आता है तो लाइक करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक देखते रहिए Bihari Yodha.